ओम शांती, 22 सप्टमे के इश्रे वद्दान में आप सकता सोगत है, परमात्मा कहते हैं, द्रणता की शक्ती द्वारा सफलता प्राप्त करने वाले, त्रिकाल दर्शी आसंधारी भवा, द्रणता की शक्ती तो इंपोर्टेंट है, विल पावर तो इंपोर्टेंट, लेकिन प्राप्तिकाल दर्शी होना बहुत जरूरी इसमें, द्रणता की शक्ती श्रेष्ट शक्ती है, जो अल-बेलेपन की शक्ती को सहच परिवर्तन कर देती है, अल-बेलेपन भी एक शक्ती है, मलक की नेगेटिव तिंकिंग भी एक पारफुल शक्ती है, तो या तो आप कहते द्रिणता है, वहाँ सपलता है अब कोई इंसान अगर चोरी करने में द्रिणता दिखाता है लूट पार्ट करने में द्रिणता दिखाता है मॉल्टर करने के लिए सोचता है या किसी का नुकसान करने के सोचता है तो वो भी द्रिणता ही है सर्फ जैसा समय वैसी विदी से सिध्धी सुरूप बनो समय नुसार मुझे कारे पूरा करना है लेकिन उस समय में अगर कोई रुकावट आती है तो मुझे कौन सी शक्ति को अस्तमाल करना है सेहन करने की शक्ति है, मदवरता की शक्ति है अमारे अंदर गुण है हमारे अंदर, ओनिस्टी का गुण है हमारे अंदर, सच्चाई का गुण है या हमें चुप रहना है, जो कि दिखाते हैं कि समेटनी की शक्ति चुप चाप रहना है उसमें, बोलनी कुछ भी तो कौन सी शक्ति है, कौन सी सिध्धी को इस्तमाल करना है वो समय नुसार होता है कोई भी कर्म करने से पहले उसके आदी मद्य अंत को सोच समझ कर कारे करो कोई भी हम जब कर्म करते हैं उसका आदी मद्य अंत इस समय आपने उसके बारे में सोचा कि मुझे ये कर्म करना है उसका असर क्या होगा फ्यूचर में जाकर के सिर्फ फ्यूचर में इस जिनम के लिए ही नहीं हमें इतना भी सोचना है इस प्रेश लाड़ी सिखाती है कि उसका सत्युक्त रेता द्वापर कल यूग में क्या असर पड़ेगा क्योंकि जिस आत्मा के साथ में अगले जनमों में भी फेस करना पड़ेगा ये इसलिए बहुत ध्यान देना पड़ता है हम सोचते है कि इसी जनम का है इसी जनम में हो जाएगा नहीं अगर हमने कल सास छोड़ दी शरीड छोड़ दिया तो वो फिर पूरे 5000 वर्ष के साइकल में नूद हो गया कि वो आत्मा के साथ में अगर मेरा संबन बिगड़ा है तो वो आत्मा मुझे कहीं न कहीं डूणेगी किसने किसी योग में मेरे पास में आसपास आ करके मेरे से वो फिर हिसाब कताब चुतू करेगी तो इसलिए आगे पीछे दिख करके बोलो बोलते हैं तो यसी तरह से प्रभन करते हैं अमारा दुबा पर यूग कि मुझे पुरे साइकल में सात्मा के सात्में कैसे सम्स है को सोच समज कर कारे करो और कराओ अर्थात्रिकाल दर्शी आसंधारी बनो तो अल बेलापन समाप्त हो जाएगा संकल पर रूपी बीज शक्तिशाली द्रंटा संपन हो तो वानी और कर्म में सह सबलता है ही संकल पर रूपी बीज संकल पर एक बीज है थोट है जो कि बीज है शक्तिशाली द्रंटा संपन हो और दर्ड़ता तभी आती है जब हमारे अंतर और उका भला करने की शक्ति उती सोच दिते हैं लेकिन अगर हमारा सवार्थ है किसी करम में तो उसमें दर्ड़ता की शक्ति लंबी नहीं चिल पाती है क्योंकि अन्य आत्माये फिर विगन्सुर बन जाती है ओम्शंति